Lockdown में जब खाने की सामान की हो कमी तो फिर बहुत जल्दी एक छोटे से snacks की हम करते हैं तैयारी। खाली दो या तीन इंग्रेडिएंट्स से बहुत ही शानदार snacks बनेगा राइस से riceboll. तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हम riceboll बनाना। तो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे हम riceboll. जो राइस हमारे बच जाते हैं, जिन्हें हम रात को या फ्रिज में रख देते हैं या सुबह बनाया शाम तक बच गए, तो ये मेरे पास बचे हुए राइस थे। ये मेरे पास हैं करीबन 250 से 300 ग्राम के आसपास राइस है। तो ये लेते हैं और बहुत ही आसान और इतनी शानदार रेसिपी है, बच्चे तो बच्चे, मैं कह रहा हूँ बड़े भी नहीं छोड़ने वाले। ये देखिए, बॉल में मैंने 250 से 300 ग्राम के आसपास राइस लिया हुआ है। तो नेक्स्ट स्टेप शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन राइस को एक मिक्सर जार के अंदर डालकर इनको हमें एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। इसके बाद हम इसका डो बनाएंगे। तो ये डाल दिया, इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच पानी, क्योंकि पहले ही राइस के अंदर मॉइस्चराइजर मॉइस्चर होता है, तो इस वजह से इसमें दो बूंद ही पानी डालना है। और इसको हम मिक्सी में एक बार या दो बार फेंटेंगे तो ये बिल्कुल एक पेस्ट सा बन जाएगा, महीन पेस्ट सा। तो ये देखिए, मिक्सी में बिल्कुल पेस्ट बन गया है। बहुत सिंपल है, सबको पसंद आएगी। देखिएगा आप लास्ट तक वीडियो को, मज़ा आने वाला है आपको। तो एक बॉल के अंदर हम इसको निकाल लेते हैं। मैं अभी भी बोल रहा हूँ, वीडियो स्किप नहीं करिएगा दोस्तों, बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सुंदर रेसिपी बनने वाली है। तो ये हमने पेस्ट निकाल लिया, इसमें डालेंगे हम एक छोटा टेबल स्पून नमक, और आप स्वाद अनुसार भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें चावल का आटा, ये चावल का आटा आपको बाजार में आसानी से मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो आप चावल को मिक्सर ग्राइंडर के अंदर आराम से पीस लीजिए, उसका आटा आराम से बन जाएगा। ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम के आसपास लिया है, ज़रूरत के हिसाब से आपको ज़्यादा या कम हो सकता है। तो मैं पहले दो चम्मच इसके अंदर ले लेता हूँ और इसके बाद हम इसका एक छोटा सा डो बनाएंगे, ना तो ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट। दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है कि चावल आपके हाथों में चिपकेगा, तो इसलिए से इसमें थोड़ा थोड़ा आटा डालते रहिए और इसका एक ना ज़्यादा हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ डो मैंने आपको बताया वैसे बनाना है। रेसिपी बहुत अच्छी बनने वाली है, आप देखिएगा आगे प्रेजेंटेशन भी आप देखिएगा कि किस तरह से बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आएगी। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करते करते आटे में चावल चावल में सॉरी आटा डालते हुए हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक बढ़िया सा डो बनाएंगे, जो ज़्यादा ना तो स्मूथ होगा ना हार्ड होगा, आटे की तरह एक डो बनेगा इसका। तो दोस्तों ये डो मेरा बिल्कुल हो गया तैयार, ना ज़्यादा हार्ड है ना ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल स्मूथ है। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद ही तो देखिए अब बड़ा मज़ा आने वाला है। मैं कह रहा हूँ ना, वीडियो स्किप नहीं करिएगा वरना मज़ा नहीं आएगा आपको भी।
इसके बाद हम इसमें हाथ में लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल, कोई भी वेजिटेबल ऑयल आप लगा सकते हैं, और फिर इसके हम बनाएंगे छोटे-छोटे से बॉल। तभी तो इस रेसिपी का नाम है riceboll. तो बस इस तरह से हमें इसकी बॉल्स बनानी है। आप साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि छोटा साइज़ लेना है, बड़ा साइज़ लेना है, वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि किस तरह से आपको इसके बॉल्स बनाने हैं। मैं बिल्कुल छोटे-छोटे ही बना रहा हूँ, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े, मीडियम साइज़ पकड़ लीजिए आप। तो मैंने सारे बॉल्स अपने बना के रेडी रख लिए हैं, तो ये बिल्कुल रेडी है। अब नेक्स्ट स्टेप हम तैयार करते हैं हमारा शुरुआत। पानी मैंने पहले ही बॉयल होने लगा दिया था कि हमने हमारा समय बचे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है दोस्तों, और लंबा वीडियो को देखना पसंद नहीं करता है, तो हमारी कोशिश रहती है कि हम छोटा वीडियो बनाएं, क्योंकि मेहनत भी बहुत लगती है वीडियो के अंदर हमारे। तो ये बॉल देखिए मैंने डाल दी है, अभी ये बॉल बिल्कुल नीचे जाके तले पे बैठ गए हैं। पानी बॉयल हो गया है, इनको तब तक पकाना है जब ये बॉल पक जाएंगे तो ऑटोमेटिक ये ऊपर आ जाएंगे उठ के, और इसे हम ढक्कन लगा के तीन मिनट तक पकाते हैं। हाई फ्लेम पे पका सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बॉयल ही करना है, भाप देनी है। तो ये देखिए कितनी भाप थी कि मेरे कैमरे के लेंस तक में भाप आ चुकी है। तो ये देखिए बिल्कुल बॉल हमारे रेडी है, ऊपर तैरने लग गए हैं। तो बस अब क्या करना है, हमें इन्हें निकालना है और रूम टेम्परेचर पे लाना है। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, बॉल ऊपर आ गए पानी के ऊपर, इसका मतलब रेडी है। फ्लेम हमने कर दी है बंद, सारे बॉल हम निकाल लेते हैं और इन्हें रूम टेम्परेचर पे लाते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको किस तरह का टेक्सचर इनका आया है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, रसगुल्लों की तरह हैं, लेकिन रसगुल्ले हम नहीं बना रहे हैं, हम riceboll बना रहे हैं। आगे की प्रिपरेशन है, इसमें डलेगा तड़का। तड़का लगेगा एक बड़ा टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है। तड़का कैसे, जैसे हम खमन ढोकले के अंदर तड़का लगाते हैं उसी तरह का तड़का लगेगा। एक टेबल स्पून मैंने इसमें लिए राई, और राई को क्या करना है, राई को हमें चटकाना है, थोड़ा सा सेक के चटक गई हमारी राई। बस राई चटकने के बाद बस इसके अंदर डालने हैं करी पत्ते। करी पत्तों से फ्लेवर आपको भी मालूम है, और जब करी पत्तों का तड़का लगता है तो जो फ्लेवर आता है भाई अमेजिंग होता है। खुशबू इतनी अच्छी आ रही है, अभी इसकी शुरुआत हो चुकी है इसकी। इसके बाद हम डालेंगे, मैंने दो हरी मिर्ची लिए जिन्हें लंबा लंबा काट लिया है, और बस इसको थोड़ा सा हमें सौते टाइप करना है। तड़का हमारा तैयार है। सारी बॉल्स हम rice balls इसके अंदर डाल देंगे और इस तरह से पैन को हिलाते हुए हम सारा तड़का riceboll पे आराम से लगा लेंगे कि भाई हमारा सारा तड़का बॉल्स पे अच्छी तरह से चिपक जाए। इस तरह को पैन से, पैन को आप इस तरह से हिलाते रहिए। तो दोस्तों मज़ा आ रहा है ना रेसिपी पे। अभी आगे देखिए, आगे लास्ट में और भी मज़ा आने वाला है आपको। एक से डेढ़ मिनट तक इसे पकाना है, ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। बस एक से डेढ़ मिनट हमारा हो चुका है, पक चुका है। इसमें डालेंगे हम हरा धनिया बारीक कटा हुआ, और भी कुछ आप हल्का फुल्का डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और फिर डालेंगे हम चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से आप ये मत सोचिएगा कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगी, ये बिल्कुल स्पाइसी नहीं होगी, आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपने चिली फ्लेक्स डाले थे। बस हमारी riceboll तैयार है। प्रेजेंटेशन के लिए बस फ्लेम करते हैं बंद और इसकी प्रेजेंटेशन करते हैं किस किस तरह से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसकी एक मैंने वो ली है स्टिक, जिसे हम कबाब स्टिक या टिक्का स्टिक इस तरह से भी बोल सकते हैं। ये मेरे पास पड़ी थी, नहीं तो आप अपने टूथपिक जो होती है वो भी लगा सकते हैं। तो मैं दोनों तरह से आपको बता देता हूँ किस तरह से आप इसका प्रेजेंटेशन कर सकते हैं। इस तरह से भी लगा के इसमें दो दो तीन तीन बॉल, चार बॉल जो आपको लगानी है उस हिसाब से आप लगा सकते हैं। और ये बिल्कुल तैयार है। और ये देखिए मैंने इसके अंदर तीन तीन बॉल्स करके लगाई है और ये मैंने टूथपिक से भी दिखा दिया आपको। देखिए टूथपिक भी लगा के मैंने, और ये सॉस आप कोई सी भी ले सकते हैं, मुझे ग्रीन सॉस पसंद है इसलिए मैंने ग्रीन सॉस ली है। तो इस तरह से टूथपिक में तो आप ग्रीन सॉस लगा लेंगे उठा के, बच्चे भी लगा लेंगे। और इस तरह में, इस तरह में कैसे लगानी है सॉस, ब्रश से लेके आराम से इस तरह से आप सॉस लगाइए, कोई भी सॉस जो आपको पसंद हो। मेरे को ग्रीन सॉस, ग्रीन चटनी, सॉरी धनिया की चटनी पसंद थी इसलिए मैंने लगा ली। तो बस दोस्तों खुशबू ही बहुत अच्छी आ रही है, प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छा हो गया है। अब भाई मेरे को रहा नहीं जा रहा है तो मैं तो इसको एक बार ट्राई करूँगा ज़रूर। बहुत ही अमेजिंग बनी है दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग। आप भी ट्राई करिए अपने परिवार के साथ, अपने बड़े बुज़ुर्ग बच्चों के साथ। बच्चों को तो खैर है ही, बड़े भी नहीं छोड़ने वाले, मेरा वादा है ये डिश बड़े भी नहीं छोड़ेंगे, बिल्कुल टूट पड़ेंगे। कितनी सुंदर दिख रही है, दिखने में जितनी सुंदर है उतनी ही टेस्टी भी बनी है। तो चलिए दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। नई रेसिपी के साथ बहुत जल्दी हाजिर होते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।